हरिओम, आप लोगों का Maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है एक टेक्स्ट को आप थ्री डी इफेक्ट कैसे दे सकते हैं उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो उसके लिए क्या है, पहले एक टेक्स्ट टूल लेता हूँ, लेके इधर क्लिक करो आप। क्लिक करके इधर क्या है ए करके टाइप कर लिया मैंने। अभी इस फॉन्ट को क्या है थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ और इसका जो स्टाइल है इसको चेंज कर लेता हूँ। इधर क्लिक करके कौन सा भी आप बोल्ड फॉन्ट ले लो आप। सो अभी इसको क्या है और थोड़ा ऐसे बड़ा कर लेता हूँ। अभी देखो ये जो शीट मैंने लिया है ये क्या है, ए फोर साइज़ का एक शीट है। सो अभी इसको सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करके और थोड़ा इसको बड़ा किया मैंने। सो इतना करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इसका जो शेड है शेड चेंज कर लेता हूँ मैं। सो अभी इसको समझो अभी एक ग्रीन शेड दिया मैंने। अभी इसको मुझे क्या करना है, कंटूर इफेक्ट देना है। सो उसके लिए इधर शेडो टूल के अंदर आता हूँ, आके इधर कंटूर दिया मैंने। सो कंटूर में आने के बाद आपको क्या करना है, इनसाइड कंटूर करके है, इसको क्लिक करता हूँ मैं। सो देखो अभी कंटूर क्या हो गया, इनसाइड हो गया। सो इसमें स्टेप्स आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। सो अभी के लिए इसको क्या है, फोर स्टेप्स को मैंने रखा है और इसमें भी क्या है, इसका थिकनेस आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। सो इसको क्या है, एक फाइव पॉइंट फाइव रखा है मैंने। अभी देखो इधर क्या है, कंटूर कलर्स करके है, इसमें आता हूँ। इसमें क्या है, लीनियर है। अगर आप चाहे तो इसमें क्लॉकवाइज कंटूर रख सकते हैं और कंटूर क्लॉकवाइज भी है। अभी के लिए इसको क्लॉकवाइज रखता हूँ। क्लॉकवाइज रख के इसको आप क्या करो, इसके ऊपर माउस राइट क्लिक करके इसको ब्रेक कर लेना। सो ब्रेक कंटूर बोलने से देखो ये क्या है, कंटूर इफेक्ट से ये बाहर आ गया अभी। सो अभी इसको एक बार अंडू करता हूँ और इसके ऊपर राइट क्लिक करके इसको आप अनग्रुप करो। अनग्रुप करने से देखो ये सब क्या है, इसे सेपरेट हुआ है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, ये जो बॉटम में जो स्टेप है इसको सेलेक्ट रखते हुए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर शेडो टूल में आता हूँ। ये क्या है, शेडो टूल है। शेडो लेके इधर क्लिक करके इसे ड्रैग करता हूँ मैं। सो देखो अभी ये क्या है, एक शेडो आ गया। अभी इसमें क्या है, आप इसका जो शेडो का ओपेसिटी है इसको कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। अभी समझो इसको एक सेवेंटी फाइव दिया मैंने और इसका जो स्प्रे है यानी फेदरिंग है इसको एक टेन रखता हूँ। सो आपको जितना चाहिए उतना आप इधर सेट करके आप देख लेना। सो इतना रखने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, अभी देखो इसी शेडो को सब स्टेप पे रिपीट करना है मुझे। अभी इसको सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करके ऑब्जेक्ट में आके इधर क्या है, कॉपी इफेक्ट में आना है, शेडो फ्रॉम करके है, इधर इस एरो को इस शेडो पे क्लिक करना है तो इधर आ जाता है। सो अभी येलो में सेलेक्ट करता हूँ, ऑब्जेक्ट में आके कॉपी इफेक्ट ड्रॉप शेडो इधर क्लिक करता हूँ तो देखो येलो को शेडो आ गया। अभी इसको सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करके ऑब्जेक्ट में आता हूँ, कॉपी इफेक्ट में आके शेडो फ्रॉम करके इधर क्लिक करता हूँ। इसी तरह क्या है, इन सबको आपको रिपीट करना है। सो अभी इधर कॉपी इफेक्ट शेडो फ्रॉम करके है, इसको क्लिक किया मैंने। ये देखो अभी आपको ये कंप्लीट एक थ्री डी लुक दे रहा है। अभी देखो इन सबको सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करके इसको क्या है और एक कॉपी इधर कर लेता हूँ। इसको थोड़ा जूम करके अभी मैं क्या करता हूँ, इसको जो शेडो हमने दिया था अभी इसी शेडो को क्या है, इस स्टेप को सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके जो शेडो प्रॉपर्टीज में क्या है, इनर शेडो टूल करके इसको क्लिक करता हूँ।
तो ये अंदर की तरफ आ रहा है। इनर शेडो कैसे क्रिएट करना है, अगर आपके पास पुराना वर्जन है तो उसके बारे में भी मैंने एक वीडियो बनाया है, उसको मैं एंड स्क्रीन में देता हूँ, उसको एक बार आप चेक कर लेना। सो अभी देखो इसको सेलेक्ट करके इनर बोलता हूँ मैं। सो इसको भी आप सेलेक्ट करो। सो इनर बोल दिया मैंने। अभी इस स्टेप को लेता हूँ, लेके इनर बोलता हूँ। सो इसको भी आप क्लिक करो, क्लिक करके इनर बोलता हूँ। तो देखो अभी ये क्या हो गया, सब स्टेप इनर शेडो हो गया। जैसे अभी ये अंदर की तरफ गया है वैसा आपको लग रहा है। इस तरह क्या है, आप एक थ्री डी कैरेक्टर का डिज़ाइन आप रेडी कर सकते हैं। देखो अभी ये क्या है, कंप्लीट आपको थ्री डी लग रहा है। सो अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।